नमस्कार दोस्तों, smile study centre में आपका स्वागत है। अच्छा, आज हम exercise 8.2, इससे पहले कि मैं exercise 8.2 को कराऊं, आज हम Example 6 7 8 करेंगे। क्योंकि देखो एक्सरसाइज करने से पहले बेटा आप एग्जाम्पल ज़रूर करें, क्योंकि देखो एग्जाम्पल इसलिए बने हैं कि एक्सरसाइज को आप इजीली समझ सकें। क्योंकि देखो आप लोग क्या करते हो, डायरेक्ट क्वेश्चन कर लेते हो, क्वेश्चन कर लेते हो, थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर नहीं हो पाता है, इसलिए बेटा एग्जाम्पल्स बने हैं। अच्छा, और इन एग्जाम्पल्स को समझने के लिए आपको trigonometry टेबल याद होनी चाहिए, यानी साइन, साइन 30 डिग्री पे क्या होता है, साइन 45 डिग्री पे क्या होता है, साइन 60 डिग्री पे क्या होता है। अगर आपको ये चीज़ें याद नहीं है तो आप मेरी पिछली वीडियो देख लें, वहाँ पर मैंने आपको वो सारी चीज़ें कराई है कि साइन 30 डिग्री पे आपका वन बाई टू होता है, साइन 45 डिग्री पे root three one by root two होता है, साइन सिक्सटी डिग्री पे आपका रूट थ्री बाई टू होता है। जब आपको ये याद होंगे तब जाकर आप EXA-, exercise 8.2 को समझ पाएंगे और कर पाएंगे। बाकी एग्जाम्पल्स में मैं कोशिश करूंगा exercise 8.2 की इस क्लास को मैं एक इंट्रोडक्टरी क्लास बनाऊं, जिसमें जो जो चीज़ें आपको exercise 8.2 करने के लिए ज़रूरी हैं या आपको उन चीज़ों को आना चाहिए, मैं कोशिश करूंगा मैं आपको आज वो चीज़ें समझाऊंगा। ठीक है बेटा, तो क्योंकि बेसिक बेटा किसी भी क्लास, किसी सब्जेक्ट का, किसी भी चीज़ का बेसिक बेटा बहुत ज़रूरी है। जितना आपके बेसिक अच्छे होंगे आप क्वेश्चंस को उतने ही बेहतर तरीके से समझ पाएंगे, अगर आप उनको समझ लेंगे तो आप ईजिली उनको कर पाएंगे। चलिए आप स्टार्ट करते हैं Example 6। ठीक है, तो बेटा Example 6 जो है आपका, उसमें आपको मैं फिर बोल रहा हूँ कि इसमें आपको एंगल्स की वैल्यूज़ याद होनी चाहिए। जो trigonometry टेबल में एंगल्स की वैल्यू बेटा गिवन है वो आपको याद होनी चाहिए। तो बेटा Example 6 देखते हैं। देखिए Example 6, अच्छा, क्योंकि ये बेटा उन लोगों के लिए बच्चों की क्लास है जो बच्चे सीरियसली पढ़ाई का इस्तेमाल फ्यूचर में लाना चाहते हैं। जैसे जब आपकी नीट की तैयारी करो, जी की तैयारी करो, आप ssc की तैयारी करो या कोई भी कॉम्पिटिटिव तैयारी करो, तो आपकी जो बेसिक है, जो फाउंडेशन है वो बन जाए। तो ये जो मैं पढ़ा रहा हूँ बेटा, मैं स्पेशली मेरा पढ़ाने का उद्देश्य है कि आपकी फाउंडेशन को क्रिएट करना चाहता हूँ, आपका बेसिक इतना स्ट्रॉन्ग करना चाहता हूँ जिसके कारण, जिससे आप आगे चलकर आपको किसी तरह की प्रॉब्लम्स ना हो बेटा। तो क्वेश्चन Example 6 देखते हैं बेटा। Example 6 कहता है इन ट्रायंगल ए बी सी, एक ट्रायंगल है, तो वो कह रहा है Example 6 कहता है ट्रायंगल ए बी सी है जिसमें राइट एंगल एट बी, तो मैं बी पर क्या है 90 डिग्री है, यानी त्रिभुज ए बी सी है। अच्छा, कुछ बच्चों ने मुझसे बोला सर हिंदी में भी पढ़ाओ, तो ठीक है, अब मैं तो आपको हिंदी में बताया करूँगा। त्रिभुज ए बी सी है, एंगल बी पर 90 डिग्री है, ठीक है, यानी एंगल बी मतलब बी पे कॉर्ड जो है वो 90 डिग्री का है। ए बी बराबर 5 सेंटीमीटर है, ए बी बराबर 5 सेंटीमीटर। तो ये क्लास क्या है, इंट्रोडक्टरी क्लास है। इंट्रोडक्टरी क्लास जो है, इंट्रोडक्शन है आपका exercise 8.2 का, जिसमें हम लोग क्या डिस्कस करेंगे इस क्लास में, एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो अब वो कह रहा है एंगल ए सी बी कितना है बाबू, एंगल ए सी बी है इसका 30 डिग्री है। Determine the length of side B C and A C. To find क्या करना है इसके अंदर, टू फाइंड करना है A C, B C and A C, B C and A C, ठीक है। हमें निकालना है बी सी, यानी हमें ज्ञात करना है, ज्ञात करना है बी सी और ए सी। चलो इस क्वेश्चन को समझ लेते हैं। वो कह रहा है एक त्रिभुज है ए बी सी, चलो ट्रायंगल बना लेते हैं। इन्होंने बोला एक त्रिभुज है यानी ट्रायंगल है ए बी सी, जहां पर बी पर आपका 90 डिग्री, आपको पता होना चाहिए कि जो trigonometry है इस trigonometry के में आपको एक राइट एंगल ट्रायंगल दिया होता है। हर जब भी इस तरह, इस तरह के क्वेश्चन करेंगे हमेशा आपको 90 डिग्री ट्रायंगल मिलेगा, ठीक है। बी पे 90 डिग्री है, फिर बोलता है, बोलता है कि ए बी 5 सेंटीमीटर, चलो ए बी हमने 5 सेंटीमीटर ले लिया, और angle A C B, A C B आपको जिसको नहीं पता हो एंगल ए सी बी बोलता है तो एंगल हम सी पर लेंगे यानी सेंटर पे होता है। ए सी बी सी यानी कहने का मतलब ए सी बी सी में कॉमन साइड कौन सा पॉइंट हो गया, ए सी बी सी में सी यानी सेंटर का, याद रख लो सी पर एंगल, एंगल किस पर है, सी पर, तो सी पर एंगल कितना है यहाँ पर 30 डिग्री। जिसको नहीं पता है वो मैं तरीक बता रहा हूँ कि हमेशा सेंटर में एंगल होता है सी पर, ठीक है। अगर ए बी सी होता तो बी पर होता, अगर B C B A C होता, बी ए सी, ए बीच में आया, वैसे ही ए सी बी सी बीच में आया तो सी पर एंगल यानी यहाँ पर 30 डिग्री, ठीक है। आज आपको याद रखना पड़ेगा कि साइन 30 डिग्री पे क्या होता है, कॉस 30 डिग्री पे क्या होता है, 60 डिग्री। अगर नहीं पता, मैंने आपको बताया, मैंने पिछली वीडियोस में ये सब चीज़ें कराई हैं, नहीं अगर आपको फिर भी देखना है तो एक्सरसाइज टेबल 8.1 है आपकी पेज नंबर 185 पर, बाकी इस क्लास में बताऊंगा। अच्छा बेहतर से समझना, याद करने के तरीके को समझना कि कैसे इसको याद करें कि ज़िंदगी भर तक भूलें ना, ठीक है। तो वो मैंने तरीका वहाँ पर बताया, आप जाकर देख लो। मैं कोशिश करूँगा वीडियो के आखिर में इसके आई बटन में जो आखिर में नहीं होता है, आती है एक ख़त्म होते समय कि क्लिक करो एक नेक्स्ट वीडियो पहुंच जाते हैं, उस तरह से वहाँ पे मैं डाल दूंगा, ठीक है। अच्छा जी, तो हमें क्या निकालना है इसमें, बीसी और एसी। हमें बीसी निकालनी है, एक तो ये वाली साइड निकालनी है बाबू, और एक हमें ये वाली साइड निकालनी है। चलो करते हैं, तो कैसे करेंगे अब आपको देखो इसमें क्या करना है, हमें परपेंडिकुलर दिया है और बेस नहीं दिया। क्या नहीं दिया, देखो परपेंडिकुलर है, बेस नहीं दिया और हाइपो नहीं दिया। परपेंडिकुलर ये बेस और ये हाइपो, पता है 90 डिग्री जो होता है उसके सामने की साइड को हाइपो यानी कर्ण कहते हैं, हाइपोटेनियस, ये बेस यानी आधार हो गया बाबू, और परपेंडिकुलर मतलब ये लंब हो गया। यहाँ तक समझ में आ गया। हमें निकालना है बीसी और एसी। अच्छा एग्जाम्पल बेटा बहुत ज़रूरी है, क्योंकि देखो एग्जाम्पल्स कई बार देखा गया एग्जाम्स में बेटा एग्जाम्पल पूछ लेते हैं, एग्जाम्पल दे देते हैं आंसर, एग्जाम्पल दे देते हैं और पूछ लेते हैं वही इसका आंसर निकालो, ठीक है। तो बच्चे कहते हैं कि यार मैंने तो क्वेश्चन से एग्जाम्पल्स देखे नहीं, तो इसलिए एग्जाम्पल देखो, क्या पता एग्जाम्पल में, एग्जाम में एग्जाम्पल पूछ लें, ठीक है बेटा। तो हम लोग क्या करते हैं, बीसी, बीसी निकालेंगे यानी बेस। तो हमारे पास क्या दिया, परपेंडिकुलर दिया, बेस नहीं दिया, हमने आपको बताया था। तो टेन, हमें एंगल किस पे लेना है, सी पर, तो tan C is equal to क्या होगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। हमने बताया था trigonometry रेशियो एक्सरसाइज 8.1 में मैंने आपको ये बताया था कि टेन थीटा यानी टेन ए या टेन बी या कोई भी एंगल है वो क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है। बाबू परपेंडिकुलर क्या है इसमें, ए बी, परपेंडिकुलर ए बी है और बेस क्या है इसमें बाबू, बी सी है, बी सी, ठीक है। अच्छा ए बी की वैल्यू कितनी है, टेन सी। अच्छा टेन भी बता दूं, हमने बताया था टेन थीटा कितना होता है हमारा, टेन थी मतलब थीटा मतलब इसमें कितना दिया है आपको, थर्टी डिग्री दिया है। टेन सी पर अगर देखा जाए तो एंगल कितना है आपका, थर्टी डिग्री। टेन सी का मतलब टेन थर्टी डिग्री, ठीक है। टेन सी का मतलब टेन थर्टी डिग्री पे कितना है आपका, अभी हम करते हैं। बी, ए बी क्या है हमारा, ए बी हमारा है पाँच, बी सी हमें गिवन नहीं है, जो क्वेश्चन में पूछा भी है, हमने यहाँ बी सी रखा। टेन थर्टी डिग्री पे कितना होता है आपका, वन बाई रूट थ्री, आपको पिछली क्लास में बताया है टेन थर्टी डिग्री आपका होता है वन बाई रूट थ्री, ठीक है। बाकी मैं यहाँ पर टेबल डाल दूंगा आपके साथ, यहाँ पर टेबल चलती रहेगी, देखते रहना, ठीक है। टेन थर्टी डिग्री पे वन बाई रूट थ्री होता है, ठीक है। तो हमने टेन थर्टी की क्या रख दिया, वन बाई रूट थ्री, पाँच बाई बी सी। तो बाबू बी सी क्या हो गया आपका, अब क्या हुआ आपका, बी सी ऊपर गया और ये रूट थ्री ऊपर आ गया। देखो बी सी है ना आपका, बी सी यहाँ से वहाँ पे गया, बराबर के बाद डिवीजन में मल्टीप्लाई, तो बी सी हमारा ऊपर चला गया, रूट थ्री आप इधर आ गया, तो फाइव रूट थ्री हमारा क्या आ गया बाबू, बी सी हमारा फाइव रूट थ्री आ गया। अब हमें क्या निकालना है, बी सी तो हमारा आ गया फाइव रूट थ्री। और अब इस क्वेश्चन में क्या पूछा था, इस क्वेश्चन में पूछा था कि भाई त्रिभुज हमारा ट्रायंगल दिया है जिसमें बी पे नाइन्टी डिग्री है, ए बी फाइव सेंटीमीटर है, ए सी भी थर्टी डिग्री है, पता करो बी सी और ए सी की वैल्यू। हम, हमने क्या किया, बी सी निकाल लिया कैसे करके, टेन सी पे कितना था थर्टी डिग्री हो गया, टेन थर्टी डिग्री पे कितना होता है वन बाई रूट थ्री, हमने रूट थ्री रख दिया यहाँ पर। बी सी की वैल्यू, ए बी की वैल्यू फाइव थी, बी सी की निकालनी थी, क्वेश्चन में पूछा था, बी सी का बी सी रख दिया, बी सी ऊपर गया, रूट थ्री फाइव के पास आ गया, फाइव रूट थ्री हमारा बी सी आ गया। अब हमें क्या पूछा है, बी सी के हिसाब से क्या निकालना है, इसमें ए सी पूछा है, तो ए सी क्या निकालेंगे, ए सी हमारा ये वाला हिस्सा है, तो कैसे करेंगे, आपके पास देखो ये निकाल लो या कोई भी रख लो, मैं लिख लेता हूँ परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। आपको पता होना चाहिए जब भी हम परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस लेते हैं हम किसकी बात करते हैं, साइन की। तो साइन सी, साइन सी क्या हुआ, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। हमने आपको बताया था कि साइन का क्या रेशियो क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। तो हमने साइन लिया परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, तो साइन परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस क्या हो गया, A B upon A C. तो साइन सी पर कितना हुआ, सी पर हमारा थर्टी डिग्री चल रहा है, तो sine thirty degree perpendicular upon hypotenuse यानी ए बी की वैल्यू क्या है पाँच जो गिवन थी, और ए सी हमें निकालना है। साइन थर्टी डिग्री पे होता है हमारा, चूतिया बन गया। Awaiting connection has a smartphone. Exit the function to stop recording.
वन टू। तो साइन थर्टी डिग्री पे हमने क्या लिया, परपेंडिकुलर, सॉरी वन टू। तो साइन सी पर क्या लिया हमने, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। बेटा परपेंडिकुलर ए बी है, हाइपोटेनियस इसका ए सी है जो हमें निकालना है, इसके अंदर जो पूछा था। तो साइन थर्टी डिग्री का मतलब होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, परपेंडिकुलर उसमें पाँच दिया था, हाइपोटेनियस निकालना है। साइन थर्टी की वैल्यू क्या होती है बेटा, root three by two. Sine thirty degree की वैल्यू क्या होती है, साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू। ये याद करनी पड़ेगी, मैंने पिछली क्लास में आपको पढ़ाया, याद होनी चाहिए। तो थर्टी डिग्री की जगह हमने क्या लिखा, लिखा root three by two five by A C. तो बेटा ए सी ऊपर जाएगा, ठीक है, यहाँ पे फाइव था, टू ऊपर जाएगा और रूट थ्री नीचे आएगा। तो ए सी कितना हो गया बेटा, ए सी हो जाएगा आपका पाँच दूनी बस बाई रूट थ्री। तो आपका बी सी क्या आया, five by five root three, और ए सी क्या आया, टेन बाई रूट थ्री। क्या लिख रहा हूँ मैं, साइन थर्टी डिग्री पे वन बाई टू होता है। हाँ बेटा, तो साइन हमने देखा sine C perpendicular upon hypotenuse होता है, जिसकी वैल्यू क्या होती है, छोड़ो इसको। हाँ तो अब निकालना है बेटा हमें एसी निकालना है, क्या निकालना है, एसी। एसी निकालने के लिए आप देख लो इस क्वेश्चंस में अगर हम देखें एक ट्रायंगल बनाते हैं ए बी सी, ठीक है, जिसमें आपका ए बी पाँच दिया हुआ है और इसका ए सी निकालना है, ठीक है। बी सी हमारा बेस है, हमें पता है कि साइन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, और थीटा यहाँ पर सी पर है, तो साइन सी क्या हुआ, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, और बाबू यहाँ परपेंडिकुलर ए बी हो जाता है और हाइपो ए सी, और हमें ए सी निकालना है, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं साइन, अब हम लोग बात करते हैं हमें निकालना है क्या है, ए सी हमें फाइंड करना है इस बार। तो ए सी निकालने के लिए क्या लिखा हमने, हमने लिखा साइन सी लिखा, इसकी वैल्यू क्या होती है, perpendicular upon hypotenuse, last class में पढ़ा चुका हूँ। और जो हमारा क्या होता है, परपेंडिकुलर ए बी हो गया और हाइपोटेनियस ए सी हो गया। ए बी कितना है इसमें बेटा हमारा, ए बी हमारा है इसमें पाँच है, और साइन सी पर, अच्छा साइन सी पर कितना चल रहा है हमारा यहाँ पर, थर्टी डिग्री गिवन है क्वेश्चन पे कि ए सी पर एंगल हमारा thirty degree, A C B, A C B thirty degree. तो साइन सी की जगह हम क्या लिखा बेटा हमने, तो साइन सी की क्या लिखा हमने, थर्टी डिग्री लिखा लिया बेटा। और हमारा ये क्या बन गया, ए बी हमारा हो गया पाँच, और ए सी हमारा जो हमें निकालना है, साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, साइन थर्टी डिग्री पर होती है बेटा वन बाई टू। तो याद करना, और पिछली क्लास में कराया था, चाहे अभी टेबल देख लो यहाँ पर चल रही होगी। Sine thirty degree one by two हो गया, फाइव आ गया, ए सी हमारा नीचे चला गया, ए सी ऊपर गया बाबू, दो ऊपर आया, पाँच का दो से मल्टीप्लाई हुआ तो ए सी हमारा दस हो गया। आई होप समझ में आ गया। ए सी कितना हो गया हमारा इसमें, ए सी हमारा दस हो गया। चलिए लिखिए Example 7 लिखिए, वो क्या कहता है, in triangle P Q R right angle at Q. देखो एक पी क्यू आर ट्राइंगल इस तरह से, अ, एक पी क्यू आर ट्राइंगल है, चल नहीं रहा, क्या कह रहा है, एक पी क्यू आर ट्राइंगल है, अरे ये भी नहीं चल रहा है यार, चलिए Example 7 करते हैं। Example 7 क्या कहता है, in triangle P Q R, क्या कह रहा है, त्रिभुज है एक, पी क्यू आर एक ट्राइंगल है, फिर right angle at Q, Q पर हमारा 90 डिग्री है। फिर क्या कहता है, पी क्यू बराबर 3 centimetre, P Q is equal to 3 centimetre, P R is equal to 6 centimetre, P R बराबर 6 सेंटीमीटर। डिटरमाइन करना है, टू फाइंड करना है, हिंदी में ज्ञात करना है कि क्या निकालना है इसमें, angle Q P R, Q P R निकालना है यानी फर्स्ट पार्ट, और दूसरा निकालना है इसके अंदर angle P R Q, angle P R Q. तो देखो, तो ये क्वेश्चन बहुत आसान है, इसमें कुछ था नहीं। उसने बोला एक ट्रायंगल है पी क्यू आर, क्यू पर 90 डिग्री है, पी क्यू बराबर हमारा 3 सेंटीमीटर है और पी आर बराबर हमारा 6 सेंटीमीटर, ठीक है। पी क्यू 3 है, पी आर हमारा 6 है। तो एक काम करते हैं, एक ट्रायंगल बना लेते हैं पी क्यू आर। देखो बेटा, ट्रायंगल बना लेते हैं हम पी क्यू आर, क्योंकि जब भी हम trigonometry करते हैं तो हमारे पास जो ट्रायंगल है वो तो होता है वो 90 डिग्री होता है। तो पहले ढूंढते हैं 90 डिग्री एंगल इस पर, 90 डिग्री हमारा क्यू पर है, तो क्यू यहाँ ले लिया, इसको पी मान लिया, इसको आर मान लिया, तो ट्रायंगल बन गया हमारा पी क्यू आर। यहाँ पर 90 डिग्री हो गया। फिर उसने क्या बोला, पी क्यू 3 सेंटीमीटर, ये हमारा 3 हो गया, यानी परपेंडिकुलर हमारा 3 हो गया, बेस इसके अंदर गिवन नहीं है आपको, और हाइपो इसमें कितना है 6 सेंटीमीटर। तो पी क्यू हमारा 3 सेंटीमीटर है, पी आर हमारा 6 सेंटीमीटर है, क्यू आर गिवन नहीं है। अब इसमें बोला क्या है कि कह रहा है क्यू पी आर, अगर मैं बोलता हूँ एंगल क्यू पी आर तो किस पे एंगल निकालना है हमें, हमें एंगल निकालना है पी पर। तो ये जो पी है बेटा इस पर एंगल निकालना है, और पी हमारा यहाँ पर है, तो थीटा आपको यहाँ पर निकालना है, एंगल पता करना है। और पी आर क्यू बोला तो पी आर क्यू तो हमारा यहाँ पर एंगल पी आर क्यू, तो एंगल किस पर निकालना है हमें, आर पर, तो हमारा एंगल ये वाला निकालना। आई होप इतना समझ में आ गया आपको। आपको एंगल ये वाला निकालना है और ये वाला निकालना है। करना कैसे, चलिए अब एक याद रखते हैं इसमें गिवन क्या है हमारे पास। अगर हम देखते हैं इस क्वेश्चन में, अगर हमारे पास गिवन यानी दिया है तो इसके अंदर हमारे पास पी क्यू, पी क्यू क्या है बेटा इसके अंदर परपेंडिकुलर गिवन है, परपेंडिकुलर यानी पी क्यू, पी क्यू हमारा पी फॉर परपेंडिकुलर लंब गिवन है, लंब कितना है इसका हमारा 3 सेंटीमीटर। और क्या देखो गिवन है पी आर, पी आर क्या होता है हमारा 90 डिग्री के सामने की साइड को हम क्या बोलते हैं बेटा हाइपोटेनियस, यानी पी आर हमारा हाइपो यानी कितना है इसमें 6 की सेंटीमीटर गिवन है। अच्छा, यानी इसमें परपेंडिकुलर गिवन है और हाइपोटेनियस गिवन है। याद करो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस क्या होता है, साइन थीटा। अगर साइन थीटा अगर इसमें अप्लाई कर दें और साइन थीटा की वैल्यू रख दें तो मेरे पास क्या निकल आएगा, समझो मेरी बात। साइन थीटा कितना होता है, अगर यहाँ पर हमें एंगल चाहिए थीटा, ठीक है, अगर हम इन दोनों की वैल्यू रख दें तो हमें साइन थीटा नहीं निकल सकता, क्योंकि साइन थीटा का मतलब क्या होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। ध्यान रखना एंगल गिवन होता है तो वैल्यू फाइंड करते हैं, ठीक है।
वैल्यू गिवन होती है तो एंगल फाइंड करते हैं। इस बार आपको क्या है, पी और एच, यानी वैल्यू गिवन है और पूछ क्या कर रहा है आपको, आपको पूछ रहा है इस क्वेश्चन में क्या निकालो बाबू, इसमें एंगल पी पे और आर पर एंगल निकालो। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग सिंपल सा इसमें क्या लिखते हैं, इंटर एंगल पी क्यू आर जो हमारे पास क्वेश्चन में गिवन है चल रहा है, आप डायरेक्ट यहाँ पर सॉल्यूशन लिख सकते हैं। ठीक है, मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ, सारी चीज़ें निकाल के रख देता हूँ जिससे बाद में कोई चीज़ रह ना जाए और हम इजीली उस क्वेश्चन को कर सकें। ठीक है, अच्छा तो परपेंडिकुलर अगर हमें पता है कि साइन थीटा, थीटा किस पर ले लेते हैं हम, आर पर ले लेते हैं क्योंकि आर को निकालना है हमने, जो साइन आर मान लेते हैं इज इक्वल टू क्या हो गया, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। परपेंडिकुलर आपका बेटा पी क्यू हो गया और हाइपो हो गया इसका पी आर हाइपो हो गया। तो पी क्यू कितना है बेटा इसके अंदर थ्री और, और हाइपो क्या है इसका पी आर, तो यहाँ पे हमने पी आर कितना दिया है इसमें सिक्स दिया है। तो हमारा साइन आर जो था परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस यानी पी आर पी क्यू की वैल्यू आपकी थ्री थी, पी आर की वैल्यू सिक्स थी रख दी। तो साइन आर हम के निकाल लेते हैं, साइन आर निकल आएगा, थ्री को आप सिक्स से डिवाइड करोगे, मतलब थ्री सिक्स को आपस में डिवाइड करो तो क्या हुआ वन बाई टू। तो साइन वन बाई टू पे किस पे होता है आपको याद रखना होगा, यहाँ पे एक मैं टेबल लगा देता हूँ। साइन वन बाई टू होता है बेटा आपका साइन थीटा वन बाई टू कब होता है, जब आपका थीटा थर्टी डिग्री होता है। मैंने आपको बताया है पिछली क्लासेस में भी मैं ये चीज़ें करा चुका हूँ कि आपको एक TRIGONOMETRY टेबल याद करनी पड़ेगी। TRIGONOMETRY टेबल याद करने का तरीका भी मैंने आपको बता दिया था। अच्छा आप पीछे देख लेना, बल्कि मैं फिर भी बता देता हूँ। साइन थीटा जब वन बाई टू होता है तो थीटा हमारा उस समय होता है बेटा थर्टी डिग्री, तो साइन थर्टी डिग्री पर बेटा वन बाई टू होता है। तो इसका मतलब साइन आर, थीटा हमारा आर पर है, थीटा एक कोण होता है, थीटा माने कोण यानी एंगल को कहते हैं, और आर पर हमारा थीटा कितना है वन बाई टू पर कितना होता है थर्टी डिग्री। तो यहाँ पे हमने कितना मान लिया साइन आर, यानी साइन आर हो गया साइन थर्टी डिग्री पे होता है वन बाई टू, यानी वन बाई टू हमारा थर्टी डिग्री पे होता है। तो यहाँ पर आपका कितना आ गया बेटा थर्टी डिग्री आ गया, कोई दिक्कत है क्लियर। तो हमारा आर पे थर्टी डिग्री कैसे आया मैंने बताता हूँ कि हमने क्या किया, perpendicular upon hypotenuse is equal to क्या होता है पी क्यू, पी क्यू हमारा क्या है परपेंडिकुलर, हाइपोटेनियस हमारा पी आर जो क्वेश्चन में गिवन है, P Q P R given करा काटा वन बाई टू आया, sine R one by two, sine theta one by two, sine theta one by two thirty degree पे होता है। तो ये थीटा कितना हो गया हमारा थर्टी डिग्री, तो यानी यहाँ पर हमने कितना लगा दिया थर्टी डिग्री। आई होप यहाँ तक समझ में आ गया, नहीं समझ में आया पीछे रिमाइंड करो दोबारा देखो, ठीक है। अब बात करते हैं मैं, हमें साइन थर्टी डिग्री तो मिल गया, अब हमें चाहिए थर्टी डिग्री आर पर, और आर क्या था इसमें पी आर क्यू, यानी हमारा सेकंड पार्ट आ गया, पी आर क्यू हमारा पी आर क्यू, आर पे एंगल थर्टी डिग्री आ गया, तो एंगल पी आर क्यू कितना हो गया वो, तो एंगल पी आर क्यू आपका हो गया थर्टी डिग्री। अब बच्चा बेटा यहाँ पर ये वाला एंगल, ठीक है, आपको बताओ बच्चों वाली बात है, त्रिभुज के कोणों का योग, तो sum of the all angle of a triangle is one eighty degree. यहाँ पर नाइन्टी है, यहाँ थर्टी है, तो नौ तीन कितना हो गया, नौ तीन बारह हो गया, बचा कितना वन एट्टी में सिक्सटी, तो ये आपका सिक्सटी होगा। कैसे लिखोगे, लिखने का तरीका बता देता हूँ, तो आप वैसे भी कर सकते हो या ऐसे भी कर लो जैसे मैं बता रहा हूँ, है ना। क्या करोगे, आ, ऐसे कर लो, sum of all angle of triangle, Hindi में त्रिभुज के सभी कोणों का योग कितना होता है बेटा? त्रिभुज के सभी कोणों का योग 180 डिग्री होता है। Sum of the angle of triangle 180 degree. English वाले इंग्लिश लिखना है, हिंदी वाले हिंदी लिख लो बेटा। तो हमने क्या किया, अब देखो पी क्यू आर, अब angle P plus angle Q plus angle R is equal to 180 degree. R पर कितना था आपका 30 डिग्री, क्यू पर आपका कितना है 90 डिग्री डिग्री, और एंगल पी हमने निकाल लेते हैं तो एंगल पी आ जाएगा नौ तीन एक सौ बीस डिग्री, एक सौ अस्सी डिग्री यहाँ चल रहा था, एक सौ अस्सी डिग्री। एंगल पी हमारा हो गया बाबू 180 माइनस 120 डिग्री, तो एंगल पी कितना हो गया 180 माइनस 120 गया 60 डिग्री, ठीक है। पी का मतलब क्या था, सेंटर में पी आया तो एंगल क्यू पी आर, तो हमारा एंगल क्यू पी आर कितना आ गया, यहाँ लिख देता हूँ, जगह नहीं है, तुम लिख लेना अपनी कॉपी में। Angle Q P R is equal to हो गया हमारा 60 डिग्री। हमारे पास दोनों आ गए, इससे पहले हमने निकाला था आर पर, तो P R Q thirty degree है, क्यू पी आर 60 डिग्री है। दोनों को आंसर कैसे लिख देंगे आप एग्जाम में लिखते हैं, तो angle Q P R 60 degree, angle P R Q 30 degree, ठीक है, इस तरह से। अच्छा एक काम किया करो, जब भी मान लो कोई आंसर बीच में निकलता है ना, उसको बाद में भी लिख दिया करो, टीचर कई बार देख नहीं पाता तो सोचता उसने किया नहीं, बच्चे ने किया नहीं, तो बाद में दोबारा लिख दो क्यू पी आर 60 डिग्री निकला अभी आपका, Q P R sixty degree P पे एंगल था तो पी को हमने सेंटर में मान लिया, क्यू पी आर जो पूछा था इतना तो आप लोगों को पता है, क्यू पी आर आपका आ गया, पी पे एंगल था क्यू पी आर, और पी आर क्यू हमने यहाँ पर निकला 30 डिग्री जो आपका यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। नहीं समझ में आया दोबारा फिर से जाकर रिवाइज करो, देख लो वो मैंने चीज़ कराई है, वही बात दोबारा बताऊँगा, बात वही है, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया। अब करते हैं एक्सरसाइज एग्जाम्पल 8 करते हैं, ठीक है। चलिए बेटा कुछ इसके अंदर होता नहीं है, आप लोग पता है घबरा जाते हो बस। trigonometry को काफ़ी बच्चे क्या करते हैं टफ समझ ले बेटा, बहुत आसान, सबसे ज़्यादा एक चैप्टर, यही चैप्टर इस पूरी बुक का सबसे आसान चैप्टर, इसमें कुछ ही नहीं करना आपको, सिर्फ इसकी वैल्यू याद कर लो और वैल्यू पुट कर लो, इसमें कुछ है ही नहीं। पता नहीं बच्चे क्यों इसमें डर, डरते हैं, घबराते हैं, ठीक है। अब करते हैं एग्जाम्पल, और कोई चीज़ अगर नहीं आता तो समझ में आप मुझसे पूछा करो, कमेंट किया करो, मुझसे बात कर सकते हो ना। इंस्टाग्राम भी मेरा लिंक चल रहा है, उसमें भी आप मुझे डीएम कर सकते हो, कोई भी चीज़ आपको पूछनी है, कोई भी चीज़ समझनी है, है ना, कोई भी वीडियो आती हो तो मैं इंस्टाग्राम पर डाल देता हूँ उसको पोस्ट में, तो इस तरह वहाँ भी देख सकते हो, यूट्यूब पे भी देख सकते हो आप। वहाँ पर क्या बोलते हैं, सब्सक्राइब वाले में नीचे नहीं होता है नोटिफिकेशन बटन, वहाँ पे ऑन कर दो तो जो भी मेरी वीडियो आएगी वहाँ पर आपको मिल जाएगी। चलिए क्वेश्चन एग्जाम्पल 8 करते हैं। एग्जाम्पल 8 क्या कहता है बेटा, एग्जाम्पल 8 कहता है if sine A minus B is equal to one by two, if sine A minus B is equal to one by two, cos A plus B is equal to one by two. फिर क्या कहता है, जो एंगल ए है वो क्या है, एंगल ए जो है वो बी से छोटा है, यानी नहीं, ए एंगल ए बी से बड़ा है और फाइंड क्या करना है हमें, टू फाइंड यानी ज्ञात करना है, ज्ञात करना है कि क्या निकालना है इसमें बेटा, इसमें निकालना है एंगल ए एंड बी। क्या निकालना है, angle A and angle B, and माने और, ठीक है, हिंदी और इंग्लिश दोनों बच्चे, इंग्लिश वाले इंग्लिश लिख लें, हिंदी वाले हिंदी लिख लें, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में क्या गिवन है आपको, sine A minus B equal to one by two है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, क्योंकि ये क्वेश्चन आपका पूछा जाता है पेपर में, और ये आपका एक्सरसाइज 8.2 में थर्ड क्वेश्चन भी ऐसा ही है, मिलता जुलता है। अगर आपने ये कर लिया तो एग्जाम एक्सरसाइज 8.2 का थर्ड क्वेश्चन भी आप कर लेंगे। देखो ये क्वेश्चन में क्या दिया है, sine A minus B equal to one by two है, cos A plus B equal to one by two है, एंगल ए बी से बड़ा है, यानी ए की वैल्यू जो भी होगी वो बी से बड़ी होगी, और ए प्लस बी जो है जो जीरो से बड़ा है और 90 डिग्री से छोटा है, दोनों मिला एंगल मिलाकर 90 डिग्री के या तो बराबर है या उससे छोटे हैं और जीरो डिग्री से बड़े हैं, ठीक है, ए और बी इंडिविजुअली अगर देखे जाएँ तो। इस क्वेश्चन को करने से पहले हम एक चीज़ समझ लेते हैं बेटा, आपको याद होना चाहिए कि इसकी वैल्यूज़ याद होनी चाहिए, ठीक है, कि आपका जैसे वन बाई टू पर एंगल कितना वैल्यू दी है तो एंगल याद होना चाहिए कि अभी मैंने आपको बताया था, अभी जो क्वेश्चन मैंने कराए हैं कि साइन वन बाई टू वैल्यू कितने पे होती है, थर्टी डिग्री पे होती है, ठीक है, याद रखना। कॉस वन बाई टू वैल्यू कितने पे होती है, सिक्सटी डिग्री पे होती है, और थर्टी डिग्री इधर बन जाएगा तो सिक्सटी डिग्री बन जाएगा। गेम समझ में आ रही है, क्योंकि साइन आपका थर्टी डिग्री पर ही वन बाई टू होता है ना वैल्यू, जब साइन थर्टी डिग्री होती है, अभी मैंने आपको कराए थे क्वेश्चन। तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, इसकी यहाँ वैल्यू रख देते हैं, इसकी यहाँ रख देते हैं और बाकी निकाल लेते हैं। कैसे निकालते हैं, चलो करते हैं क्वेश्चन। तो जल्दी से लिखते हैं। तो ये मान लो ये हिस्सा जो है सॉल्यूशन ही कर रहे हैं हम, तो इसको सॉल्यूशन सॉल्यूशन ही है ये तो आपका, है ना, तो ऐसे हम एक पूरी बात लिख देते हैं इसके अंदर, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, साइन ए माइनस बी, दोबारा इसको लिखते हैं sine A minus B is equal to one by two है। अब आपको याद होगा, अभी मैंने आपको बताया था sine theta is equal to one by two कब होता है, जब ये थीटा आपका कितना होता है थर्टी, साइन थर्टी डिग्री पे तो होता है वन बाई टू, है ना। साइन थीटा अगर थर्टी डिग्री है तो आपका एंगल वैल्यू क्या होती है, वन बाई टू होती है। तो अब इसमें क्या है, वैल्यू गिवन है तो हम थीटा क्या मान लेंगे, जो थर्टी डिग्री मान लेंगे, क्योंकि value sine thirty degree is equal to one by two होती है। और अगर वन बाई टू गिवन है तो मैं हम थीटा निकाल सकते हैं, अगर थीटा गिवन है तो हम वैल्यू निकाल सकते हैं। क्या रखना, TRIGONOMETRY जो टेबल होती है उसमें क्या होता है, अगर वैल्यू गिवन हो तो थीटा निकाल लो और थीटा गिवन हो तो वैल्यू निकाल लो। यहाँ पे बेटा वन बाई टू गिवन था और हमें क्या निकाल लेंगे इससे हम थर्टी डिग्री। कैसे निकालेंगे, sine A minus B one by two है तो हमने ए माइनस बी है और ट्रिक होती है क्या लिखो, sine A minus B as it is लिखा रहने दो, ठीक है। एक चीज़ नहीं ऐड करना, साइन वन बाई टू पे क्या होता है, थर्टी डिग्री होता है, तो हमने क्या लिखा साइन थर्टी डिग्री, ठीक है, क्योंकि साइन थर्टी डिग्री पे वन बाई टू होता है, वन बाई टू क्या हटाया तो हमने क्या लिख दिया इसका thirty degree, sine thirty degree. यहाँ तक समझ में आ गया मेरी बात। चलो अब क्या होता है, देखो साइन साइन, अच्छा ऐसे काट मत देना, ऐसे करके क्या करो आप ऐसे इधर काट दो, इसको इधर से काट दो, ये गलत है, काटते नहीं, क्योंकि थर्टी डिग्री है किस पर? साइन पर है ना, यानी परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, इसलिए आप काट इसको नहीं सकते। काटना क्या होता है? गलत होता है, आप इसे काट नहीं सकते, इसलिए एज इट इज रहने दो। अब क्या होगा, सिर्फ क्या लिख दो, A minus B is equal to thirty degree, ठीक है। तो ये फर्स्ट पार्ट आ गया, किसी ने विस्तार से इसके बारे में बातचीत करेंगे, ठीक है। चलो ए माइनस बी हमारा थर्टी डिग्री आ गया, ठीक है। अब बात करते हैं cos A plus B one by two, ये वाला गिवन था ना। अब लिखो cos A plus B is equal to one by two. Cos A plus B one by two कब होता है? कॉज वन बाई टू किस पे होता है? जब कॉज हमारा सिक्सटी डिग्री होता है, जहाँ थर्टी वहाँ सिक्सटी। अगर साइन पे जो थर्टी होगा वही कॉज सिक्सटी पर होगा। हमने आपको इससे पहले बताया था, समझाया था, जो हमने TRIGONOMETRY की टेबल जो पढ़ाई है पिछली वीडियो में आप देख लेना, या मैं लास्ट में आई बटन में इसको डाल दूँ, वहाँ से देख लेना। बाकी आप लोग पेज नंबर देख सकते हो किस पे दी हुई है टेबल, पेज नंबर 8.1 पे दी है ना। साइन थर्टी डिग्री पे कितना होता है वन बाई टू, कॉस सिक्सटी डिग्री पे होता है वन बाई टू, ठीक है। तो हमने क्या करेंगे यहाँ पर, वन बाई टू कब होता है कॉस सिक्सटी डिग्री, तो वन बाई टू की जगह हम क्या लिख देंगे कॉस सिक्सटी डिग्री। तो यहाँ लिखो बेटा cos A plus B cos sixty degree. I hope यहाँ समझ में आ गया, ये पहला हिस्सा आ गया, ये सेकंड हिस्सा आ गया। कैसे करा हमने, हमारे पास बहुत ईजी है, टफ नहीं है, दिखने में लग रहा, बाकी है कुछ नहीं इसमें, ठीक है बेटा। साइन ए माइनस बी की वैल्यू कितनी गिवन है इसमें, one by two, one by two लिख दी। तो हमने क्या लिखा, साइन वन बाई टू की वैल्यू क्या होती है, साइन जब वन बाई टू होता है साइन थर्टी डिग्री, तो मैं थर्टी डिग्री लिख दिया। फिर साइन ए, साइन साइन से हट जाएगा आपस में, बचा क्या A minus B thirty degree, यहाँ तक समझ में आ गया। दूसरा cos A plus B one by two given था इसके अंदर, और जब cos one by two value किस पे होती है सिक्सटी डिग्री पर, तो वन बाई टू हटाया हमने यहाँ पर, one by two cos sixty degree लिख दिया। अब कॉस कॉस से ऐसे काटना मत, ऐसे ही लिख देना, बस लिख देना A plus B sixty degree, ठीक है। काटते नहीं है, बस इसको ऐसे ही लिख देते हैं A plus B sixty degree. तो लिखो A plus B is equal to sixty degree लिखा। अब क्या होगा बेटा, A plus B sixty degree आ गया। अब यहाँ पे हमने जो सेकंड था हिस्सा वो यहाँ पे लिख दो, सेकंड आ गया। अब क्या करेंगे, from one and two, from one and two, हम एक और दो से ले लेते हैं। अब, अब कैसे करते हैं इसको देखो, करने का तरीका दो है, एक हम विलोपन विधि इंग्लिश में एलिमिनेशन मेथड, और दूसरी सब्स्टिट्यूशन मेथड यानी हिंदी में प्रतिस्थापन विधि है, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लीनियर, लीनियर इक्वेशन है ना, linear equation in two variable, जो आपका चैप्टर है थर्ड चैप्टर में आपने पढ़ा है, है ना, दो चर वाले रैखिक समीकरण, linear equation in two variable, उसमें आपने पढ़ा है एलिमिनेशन मेथड है, प्रतिस्थापन विधि, विलोपन विधि। नहीं आता है तो आप मेरी वीडियो देख सकते हैं पिछले जाकर, वहाँ पर हो-, आप समझ जाएंगे कैसे करते हैं। बाकी मैं थोड़ा सा आपको इसको तर करने का तरीका बता देता हूँ, करने की समझना कोशिश करूँगा इसको समझाने की, एलिमिनेशन मेथड से कैसे करेंगे इसको। देखो हमारे पास सेकेंड और फर्स्ट पार्ट आ गया। सेकेंड पार्ट कितना है बेटा, ए प्लस बी, हमने लिखा ए प्लस बी, ईजी है, यहाँ से भी समझ सकते हो डायरेक्ट, ठीक है। ए प्लस बी की वैल्यू सिक्सटी आ गई, सेकंड और वन लेना था, और फर्स्ट की वैल्यू क्या थी, ए माइनस बी, ठीक है। A minus B is equal to thirty, एक लाइन खींचो, इस जो मेथड से हम कर रहे हैं वो एलिमिनेशन मेथड है, हिंदी में विलोपन विधि है, लिखना चाहो लिख दो, नहीं लिखना चाहो रिक्वायरमेंट नहीं होती है, आप डायरेक्ट कर सकते हो। अब ध्यान रखना, यहाँ पे साइन जब कुछ नहीं लिखा होता हम किसका मानते हैं बेटा साइन? हमेशा हमेशा प्लस का साइन मानते हैं, ठीक है। और यहाँ माइनस का, यहाँ साइन कुछ नहीं तो हम इसको प्लस का मानते हैं। अब क्या होता है, साइन चेंज करना होता है। एलिमिनेशन मेथड का मतलब होता है साइन को चेंज करना। यहाँ प्लस है तो यहाँ पर माइनस, यहाँ माइनस है यहाँ पर प्लस, यहाँ प्लस है यहाँ पे माइनस। अब ये जो ए प्लस का है वो प्लस का नहीं रहा बेटा, वो किसका बन गया, वो ए बन गया आपका माइनस का, बी हमारा प्लस का बन गया, और, और हमारा ये जो थर्टी में है हमारा वो बेटा माइनस का बन गया। तो इस तरह से इसको करेंगे। अब क्या करेंगे बेटा, काट लो इसमें, ए में से हम्म ए में से ए गया बेटा, ए में से ए गया, खत्म हो गया। बी बी कितना हो गया बेटा, टू बी हो गया ना, हमारा बी कितना हो गया, टू बी हो गया। और ये कितना हो गया, साठ में से तीस गया बेटा, आपका तीस बचा। अब बी निकाल लो, बी क्या हुआ, थर्टी डिवाइडेड बाई टू, तो बी हमारा हो गया angle B is equal to पंद्रह डिग्री। क्लियर है, कुछ दिक्कत नहीं है। हमने क्या किया, साइन चेंज किए, बाद में काट दिए, काटा पीटी आती है नाइन्थ क्लास में, टेंथ क्लास में, पिछली एक्सरसाइज में आप सीख चुके हैं, नहीं सीखो तो मेरी वीडियो जाकर देख लो। मैं यहाँ पे फिर भी मैं बता देता हूँ, साइन चेंज किया, काटा पीटी करी, साठ में गया तीस, अब यहाँ पर दो बी, एक और बी, दो बी, दो बी में यहाँ मल्टीप्लाई, यहाँ डिवाइड हुआ, तीन से तीस से दो गया, हमारा पंद्रह आ गया, एंगल बी हमारा पंद्रह डिग्री आ गया। अब क्या पूछा था इसके अंदर, आपको ए निकालना था और बी निकालना था, बाबू बी तो निकाल लिए हमने। अब किसकी बारी है, एंगल ए की निकालनी है, फिर से हम पुट कर देते हैं, putting the value of B in कोई भी इक्वेशन, चाहे फर्स्ट में पुट कर दो चाहे सेकंड में पुट कर दो। चलो हम एंगल बी की वैल्यू किसमें पुट कर देते हैं, फर्स्ट में पुट कर देते हैं, putting the value of B in first, लिखो putting the value of B in first, Hindi में लिखो बी का मान समीकरण एक में रखने पर। समीकरण एक क्या था बेटा, A minus B is equal to thirty degree, ये तो है। अब बेटा बी की वैल्यू कितनी थी, पंद्रह डिग्री, तो हमने लिखा ए माइनस पंद्रह degree is equal to thirty degree, यहीं पे कर देता हूँ। तो ए कितना हो गया बेटा, तो तीस और माइनस प्लस पंद्रह, तो कितना हो गया, ए हमारा हो गया फोर्टी फाइव डिग्री। कैसे निकाला हमने, क्या किया, हमारे पास sine A minus B one by two था, sine A plus B one by two था, साइन ए की वैल्यू वन बाई टू कब होती है, जब हमारा sine one by two thirty degree पे होता है, तो वन बाई टू की जगह हमने यहाँ पे क्या लिखा बेटा, थर्टी डिग्री लिखा, लिखा। कैसे लिखा हमने आपको बताया था, पीछे जाकर देख लो। वैसे कॉस ए प्लस बी कितना होता है, cos A plus B one by two पे हमारा सिक्सटी डिग्री होता है, और वही हमने cos A plus one by two की जगह हमने सिक्सटी डिग्री लिख दिया, और बाकी वाली वैल्यू यहाँ पे इनकी पुट कर दी हमने। कैसे लिखी आप देख सकते हो, हमने A minus B A plus B दोनों को एलिमिनेशन मेथड लगाया, एलिमिनेशन मेथड काट के हमने बी की वैल्यू पंद्रह निकाली, जो बी की वैल्यू निकाली इक्वेशन फर्स्ट या सेकंड किसी में पुट कर सकते हो। आपने third chapter linear equation and two variable यानी रेखिक समीकरण, दो चर वाले रेखिक समीकरण में आपने चीज़ पढ़ चुके हो, उसमें मैंने पुट कर दिया। बाकी पुट करके हमने ए की वैल्यू और बी की वैल्यू दोनों निकाल ली। निकालने एक चीज़ और करना बच्चे, कभी कभी होता है एक का आंसर यहाँ निकलता है, एक का आंसर यहाँ निकलता, तो आखिर में क्या करो, मान लो एक क्वेश्चन हो गया, आखिर में जगह नीचे होगी आपके पास नहीं है, तो आप आखिर में एक बार क्या करोगे, मान लो सबसे आखिर में ये जगह बची, दोबारा इस चीज़ को दोबारा लिख दो। कैसे लिखोगे, एंगल ए बराबर फोर्टी फाइव डिग्री और एंगल बी बराबर पंद्रह डिग्री, ये तो ना।
बी पंद्रह आया था ना, हम्म, एंगल ए 45 आ गया, एंगल बी 15 आ गया। उसके बाद इसमें ब्रैकेट में डाल दिया करो, ऐसे करके ब्रैकेट डाल दो, उसके बाद लिख दो यहाँ पर ए एन एस आंसर, ठीक है। इससे आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। आप आई होप आपको ये क्लास समझ में आ रही है, जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अगली जो, जो वीडियो बनेगी बेटा वो एक्सरसाइज 8.2 पर आएगी। इसका इंट्रोडक्शन 8.2 का, 8.2 के एग्जाम्पल्स मैंने आज की क्लास में आपको इस क्लास में इसको करा दिए हैं। चीज़ याद रखना, ये 8.2 जो बेटा करने जा रहे हो वो टोटली बेस्ड किस पर है बेटा, एंगल दिए हुए हमें अब इसकी वैल्यूज़ निकालनी है या वैल्यू दी हुई है उसके एंगल्स निकालने हैं। इसलिए जो टेबल्स है, जो मैंने इस वीडियो से पहले एक वीडियो बनाई है जिसमें मैंने ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल पर बात की है, वहाँ से वो टेबल जाके याद कर लो। याद नहीं हो रही है तो एक तरीका भी बताया है उसमें कैसे याद की जा सकती है, कैसे हम साइन को याद करके बाकी निकाल सकते हैं, कैसे टेन को याद करके कॉट निकाल सकते हैं। बहुत ईजी है। आई होप आपको जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अगर बेटा इनकेस कुछ चीज़ समझ में नहीं आ रही है आप मुझसे कमेंट करो इंस्टाग्राम पर, या इंस्टाग्राम पर भी मेरा smile study centre एक चैनल है, वहाँ पर जाकर आप डीएम कर सकते हो। नहीं तो अच्छा एक चीज़ है, जब भी मैं कोई वीडियो बनाता हूँ उसकी जो, आ, वीडियो की जो भी, आ, टॉपिक होता है तो मैं वहाँ पे इंस्टाग्राम पर वहाँ पर पोस्ट कर देता हूँ, तो आप पोस्ट में देख सकते हो, टाइमिंग भी डालता हूँ कि इस दिन इस दिन आएगी, वहाँ पर आप जाकर देख सकते हो। बाकी मैं कोशिश कर रहा हूँ वीडियो बनाता रहूँ, आसानी से आ-, उस चीज़ को आप लोग समझ सकें, ठीक है। आपको ये चीज़ें सब समझ में आ रही होंगी। फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।